दोस्तों नमस्कार, अभी इस वीडियो में हम 2.5 में तीन का भाग कैसे देते हैं यह सीखेंगे। तो दोस्तों ये आपको ऐसा लिखा हुआ भी मिल सकता है 2.5 बट्टे तीन, सबका मतलब क्या है, एक ही है। दोस्तों हम पूरा बेसिक मैथमेटिक्स सीख रहे हैं, तो आप हमारे अन्य वीडियो देखिए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आपका एकदम बेसिक मैथमेटिक्स पूरा क्लियर हो जाएगा। सर्वप्रथम दोस्तों एक अंक की संख्या को लेना है और देखना है क्या ये संख्या आपकी तीन से बड़ी है। यदि तीन से बड़ी है तभी आप भाग दे पाएंगे, तीन से बड़ा नहीं है। देखिए कितना है, दो है, जो तीन से छोटा है, यानी हम भाग नहीं दे सकते हैं। फिर क्या करें, अगले एक अंक को और शामिल करना पड़ेगा इसमें, ठीक, लेकिन बीच में पॉइंट आ रहा है तो ध्यान रखें दोस्तों, जैसे हम इस अंक को शामिल करने जाएंगे उससे पहले यह आपका पॉइंट यहाँ से यहाँ जाने में बीच में पॉइंट आ रहा है, ये पॉइंट क्या हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा। ये यहाँ पे हम ऐसे लिख देंगे ज़ीरो पॉइंट। अब यहाँ पॉइंट नहीं है और ये क्या बन गया है आपका पच्चीस बन गया, ऐसे समझो। अब हम तीन का पहाड़ा कितनी बार बोलें कि पच्चीस से बढ़ाना है, एक त्री त्री, बे त्री छः, तीन त्री नौ, चार त्री बारह, पाँच त्री पंद्रह, छः त्री अट्ठारह, सात त्री इक्कीस, आठ त्री चौबीस, नौ त्री सत्ताईस। देखिए यहाँ पे नौ बार मैं पहाड़ा बोलता हूँ तो पच्चीस से बढ़ा रहा है, लेकिन आठ बार जब मैं पहाड़ा बोला तो कितना आ रहा है, चौबीस आ रहा है। जितनी बार पहाड़ा बोलेंगे उतनी बार आपका भाग जाएगा। फिर इसको घटाना है, पच्चीस माइनस चौबीस कितना आ गया बोलिए, एक आ गया। ठीक है, पॉइंट लगा रखा है तो इसके साथ हम एक ज़ीरो लिख सकते हैं। एक त्री त्री, बे त्री छः, तीन त्री नौ, चार त्री बारह। चार बार बोला दस से बढ़ा रहा, लेकिन तीन बार बोला कितना आ रहा है, नौ, यानी दस से बढ़ा नहीं। फिर माइनस किया, दस माइनस नौ कितना, एक आ गया। पॉइंट लगा रखा तो इसके साथ ज़ीरो लिख देते हैं। फिर आपका दस आ गया, तो फिर तीन बार चला गया, फिर कितना आ गया, नौ आ गया, फिर माइनस किया एक आ गया। अब ये आपका ऐसा चलता रहेगा। यह जो संख्या आई है ये आपका क्या है, भागफल है, यानी दो पॉइंट पाँच बट्टे तीन बराबर आप क्या लिख देंगे, अपना भागफल जीरो पॉइंट आठ तीन तीन लिख देंगे। ठीक है, ओके। तो दोस्तों इस तरीके से हमने ये अपना divide किया। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर विजिट करें।